तो देखिए आज मैंने बनाया है यह डोर मैट यह मैंने बहुत ही आशान तरीके से बनाया है यह मैंने छे कलियों में पूरा डोर मैट बनाया है इसे बनाना बहुत ही आशान है तो चलिए बनाना इस्टाइट करते हैं देखो सुन्दर सा प्यारा सा डोर मैट कलियों वाला तो चलो इसे बनाना इस्टार्ट करते हैं आज मैं आपको बना कर दिखाऊंगी छे कलियों वाला डूरमेट जो कलिया अगल-गल बनाई जाती हैं तो देखिए सबसे पहले मैंने ये नोट लगाई है अब इसमें हम इस तरीके से फंदे डालेंगे तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, जै चोदह, पंदह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, एक्किस, बाईस, तेईस, और ये चोबिस ये चोबिस फंदे डाले हुए है अगर आप इससे बड़ा बनाना चाते हैं, तो और फंदे डाले, अगर छोटा बनाना चाते हैं, तो कम फंदे डाले देखिए, ये मैं आपको साड़ी से बना कर दिखा रही हूँ, इस तरीके से देखो, ऐसे बनाएंगे मैंने साड़ी की पट्टियां एक एक इंची की कट की हैं, अगर आपके पास दुपट्टे हैं या ब्लॉज पीस हैं, जो साड़ी में आते हैं, उन्हें नहीं सिलवाते हैं, वो हैं, तो आप इस तरीके से गोले बना लें और अपने डोर्मेट के कलियां इस तरीके से बना एक रो हम साधा लगाएंगे, कोई फंदा गठाएंगे नहीं, कोई फंदा बढाएंगे नहीं, शिर्फ ऐसे ही साधा रो लगाएंगे बहुत ही आशानी से यह वाली डिल्यांग डग जाती है, अगर आप मेरी पूरी वीडियो देखेंगे, तो बहुत ही आशानी से इसे बनाना सीख जाएंगे अगर आप मेरे चैनल पर लियू है, तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों कसा सियर करें, कमेंट करें, ताकि मुझे पता चलना चाहिए आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी अब क्या करेंगे त्यान से देखना, इस वाले फंदे को उतारेंगे, दूसरे फंदे से बनाना इश्ट्राइट करेंगे इधर के साइट में हम दो फंदे छोड़ देंगे, बिना बुने दो फंदे छोड़ेंगे देखिए, ये मैंने दो फंदे छोड़ दिये देखो, एक और दू, यहीं से दागे को अपनी तरफ लेंगे, यानि सीती तरफ अब यहां से बनाना स्टार्ट करेंगे इस तरीके से देखो, कितनी अच्छी तरह से ये छेकलिया बन जाती है चाहे आप चार कलरों का इसमें इस्तमाल कर सकते हैं या छे कलरों का इस्तमाल कर सकते हैं जो भी आपके पास साड़ी दुपट्य कुश्वी हो आप इस तरीके से बना सकते हैं बहुत शुन्दर लगती है ये वाली जिजान बनने के बाद मैं पूरा डोर मैट बना कर दिखाऊंगे मैं आपको और बहुत ही आशनी से बन जाता है तो देखिए लास्ट वाला फंदा हम कैसे बनाएंगे देखो दियान से देखना इधर की साट में धागे को करेंगे और ऐसे सीधे लेंगे इस तरीके से इससे क्या होगा हमारी नारी एकदम प्रवपर आएगे और फंदे को उतारेंगे फिर से बनाना शुरू करेंगे तो इसी तरीके से हम दो तीन सलाई लगाएंगे इसमें यानि चैसलाई बना लेंगे फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसी तरीके से बनानी है बस से तीन बार और ऐसे बना लेंगे देखिए इसमें हमें इस तरीके से नोट नहीं लगानी पड़ती है और पट्टी हमारी बहुत ही आशानिते अटेश हो जाती है देखो एक, दो, तीन, तीन रूम मैंने लगा ली है अब आगे क्या करेंगे ध्यान से देखना इतरकी साथ मैं मैंने दो, दो करके 6 पंदे छोड़ दिये हैं देखो मैं आपको दिखाती हूँ एक, दो, तीन, तीन दूने 6, 6 पंदे छोड़ दिये यहां से अपने दागे को उल्टी तरफ लेंगे अब यहां से क्या करेंगे? यह वाला कलर चाज़ करेंगे white color को हम यहीपे छोड़ देंगे, अब इससे बनाएंगे देखो इस तरीके से जैसे हम इस वादी color से बना रहे थे, वैसे ही बनाएंगे आप पीछे की तरफ हमने white color के छेपन्दे छोड़ दीए हैं इसी तरीके से इस वाले color के भी हम दो-दो करके 6 फंदे छोड़ देंगे फिर से white color लगाएंगे फिर से 6 फंदे छोड़ेंगे और फिर से इस वाले color को लगाएंगे तो थोड़ा सा बना कर मैं आपको दिखाऊंगे इसी तरीके से अब यहाँ पे देखो क्या करेंगे इस वाले फंदे को चाहिए कोई भी कलर लगाओ सीधा ही लेंगे ऐसे देखो इस तरीके से अब यहां से इस वाले फंदे को उतारेंगे अब यहां से दूसरे फंदे से बनाना इस्टाइट करेंगे देखो यहां पे हम अब इस वाले कलर के दो फंदे छोड़ देंगे मैं आपको अभी पंदे छोड़ कर बताती हूँ देखिए देखो यह छोड़ दिये मैंने यहीं से दागे को अपनी तरफ लेंगे यानि सीधी तरफ सौरी उल्टी तरफ अब यहां से फिर से बनाएंगे तो मैं आपको ऐसी तरीके से थोड़ा सा बना कर दिखाती हूँ आपकी बहुती आश्रानी से समझ में आ जाएगा कि इस तरीके से यह बनाया हुआ है देखिए मैं आपको दिखाने जा रही हूँ यह मैंने छे फंदे छोड़ेते सब्सक्राइब द tsunami और यहां से इसवाले फंदे को तारेंगे इसे बनाएंगे है अब दो फंदे इसे बनाएंगे therm मेने यह को मूर लेंगे अब इस वाले फंदे को हम सीधा ही लेंगे दोनों तरफ से देखो इस सीधा लिया अब क्या करेंगे देखो फिर से देखो यह वाले फंदे को उता रहेंगे इससे बनाना सुरू करेंगे अब यहां पे यह वाला फंदा उठाएंगे क्योंकि अगर हम यह वाला फंदा नहीं उताएंगे तो बीच में जाली हो जाएगी तो हम कोई सा फंदा उठा कर दूसरे फंदे के साथ बना देंगे देखिए यह बना दिया अब एक वाला फंदा लेंगे देखिए फिर से इनी को पद्र समines को बनाएंगे इससे नहीं बनाएंगे सॉर्ई कि अब यहां व Holrie तरफ है ना उल्ती तरफ हो हम तो अब हम इसने बनाएंगे वाइट कलर से कि वाइट कलर से बनाएंगे यह फंदा हम सिधा ही बनाएंगे देखिए इस तरीके से देखो यह हो गया अब मैं आपको थोड़ा सा बना कर और दिखाती हूं अब यह वाले वैट कलर का फंदा उठाएंगे और एक इसमें से लेंगे बना देंगे इससे क्या होगा जाली नहीं पड़ेगी मैं द्वारा से आपको बता रही हूं इसी तरीके से हम जैसे हमने दो-दो करके फंदे छोड़े हैं तो दो-दो करके हम सभी फंदों को बना लेते हैं इसी तरीके से यह वाला फंदा हम सीधा ही लेंगे ऐसे देखिए देखो तो इसी तरीके से हम दो-दो करके सभी फंदों को यहां तक बना लेते हैं इसी तरीके से बढ़ाते जाएंगे बस यहां तक बना कर मैं आपको फिर से देखाती हूँ तो देखिए मैं इस तरीके से हमारी कली बनके कम्प्लीट होगी आपको दिख रही होगी देखो इसी तरीके से बनेगी बस अगर आप उनको इससे बड़ी बनाना है तो इसी तरीके से च्छाषआ फंदे हम छोड़ते जाएंगे अगर इससे छोटी बनानी है तो इसमें हम दो दो करके color change करेंगे दो दो 4-4 फंदे छोड़कर color change करेंगे इसमें मैंने 6-6 फंदे छोड़े हैं क्योंकि इसमें ज्यादा फंदे हैं अगर इससे छोटे फंदे लेने यानि थोड़े फंदे से बनाना चाहते हैं दोड़ मैं तो इसमें 4-4 फंद पista चोड़े में और क्लर चांज करां तो तो देखिए इसे सुन्ध ऋड़ें के सलब खांद के तैयार हुई है तो अब क्या करेंगे है और इसे उताسم उखागे है सबी फंदों को हम दो-दो करके बंद कर देंगे ऐसे फिर से इस वाले फंदे को लेंगे इसके साथ मैं ऐसे कर देंगे देखो इसी तरीके से बस इसमें हमें एक जैसी तीन कली बनानी है और एक जैसी तीन कली बनानी है तो इसी तरीके से बनाएंगे जैसे कि मैंने आपको यह वाली कली बना कर दिखाई है और देखिए तो इसी तरीके से बाकी फंदों को भी मैं बंद कर देती हो फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसी तरीके से बंद करेंगे देखिए मैंने सभी फंदों को बंद कर दिया है इस तरीके से और देखो ऐसे खीचते हुए नोट भी लगा देंगे साथी साथ तो यह मेरी एक कली बनके कंप्लीट हो गई है आपको दिख रही होगी देखो अब क्या करेंगे यहां से दागे को कट कर देंगे इस वाले कलर की बनाएंगे तो बनाकर मैं आपको दिखाती हूँ तो देखिए तीन कली मैंने इस वाले कलर की बनाई है तीन कली मैंने इस वाले कलर की बनाई है देखो कितनी सुन्दर कली बनके तैयार हुई है अब इससे हम डूरमेट के जान बनाएंगे तो इस तरीके से अपनी कल यह लगाएंगे ऐसे यह मेरी कली थीन कली लग गए देखो आपको दिख रहे होंगी जुल अब तो देखिए मैंने पूरे दोर्मेट को सिल लिया है बीच में और स्लाई करेंगे इसके थोड़ी सी देखो अभी जगह पाकी है सिलने के लिए तो अब मैं आपको इस दोर्मेट को सीधा करके दिखाती हूँ देखिए कितना सुन्दर ये दोर्मेट बनके तयार हुआ है आपको दिख रहा होगा काफी सुन्दर बनके तयार हुआ है देखो कितना सुन्दर लग रहा है ये तो ये मेरा दोर्मेट बनके सिल के पूरी तरह प्रेसी तेया है